हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। यहां पर आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 विषय पर्यावरण अध्ययन कक्षा पाँच, खंड है आपका आ, साथ ही साथ इसमें खंड बा को भी अपन लास्ट में देखेंगे, तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए चलते हैं अपन बिना देरी करे। आपको क्या करना है, अपनी वर्कशीट को फिल कर लेना है। यहाँ पर अपना नाम डाल लेना है, यहाँ पर आपके पिताजी का नाम, यहाँ पर आपके विद्यालय का नाम, यहाँ पर आपकी कक्षा पाँच डल जाएगी। आगे चलिए अपन चलते हैं। यहाँ से अपनी वर्कशीट स्टार्ट होती है। यहाँ से देखिए कार्य का प्रारंभ करें तो पहला क्वेश्चन होता है अपना, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण फूंक पर बजाया जाता है। तो देखिए ये शहनाई दी गई है, तो ये शहनाई फूंक से बताई जाती है, ठीक है ना। आगे अपन लिख देंगे। अगर कोई भी अक्षर नहीं दिख रहा तो मैं आपको लिख कर बता दूंगा, क्योंकि मैंने पेंसिल से लिखा है। अगली बार से मैं कभी भी पेंसिल यूज नहीं करूँगा। अगला है प्रश्न, तापमान से मापा जाता है। तो देखिए यहाँ पर थर्मामीटर लिखा हुआ है, तो थर्मामीटर अलग से लिखने की ज़रूरत नहीं है। आगे देखेंगे, चित्र दिया गया है, कहाँ का है चित्र। तो देखिए चित्र में बहुत सारे जानवर दिखाई दे रहे हैं, तो यानी कि सीधी सी बात है चित्र चिड़ियाघर का है। तो यहाँ पर चिड़ियाघर पर टिक लगा देंगे और यहाँ पर लिख भी सकते हैं। आगे देखेंगे, वाहनों के प्रदूषण से हमारा वातावरण अत्यधिक प्रभावित हो रहा है, इसे कम करने के लिए आप क्या कदम उठा सकते हैं। तो देखिए इसे कदम कम करने के लिए हम पैदल चलना अथवा साइकिल का प्रयोग कर सकते हैं। तो इसको अपन टिक कर देंगे, इसको नीचे लिख भी देंगे। अगला है, खाने से पहले भोजन फूंक कर ठंडा किया जाता है ताकि जीभ ना जले। क्या ना जले? जीभ ना जले। तो यहाँ पर लिख भी देंगे तो अच्छे से हो जाएगा। अगला है, ठंड के दिनों में तापमान गर्मी के दिनों से क्या होता है? कम होता है। ठंड में बहुत कम होता है तापमान, तभी अपन तापते हैं यानी कि आग सेंकते हैं। तो यहाँ पर अपन लिख भी देंगे। अगला क्वेश्चन होगा अपना, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत सीमित है। तो देखिए कौन सा ऊर्जा का स्रोत सीमित होगा, जो ज़्यादा यूज करने पर ख़त्म हो जाए। क्या है वो? केवला। तो अपन यहाँ पर केवला लिख सकते हैं। आगे चलेंगे अपन, मकान बनाने में प्रयुक्त औजार क्या है। देखिए चाकू, भाला, बंदूक, ये सभी मकान बनाने में प्रयुक्त नहीं किया जाता। क्या उपयोग किया जाता है? खुरपी। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है खुरपी ये नंबर पर, तो अपन लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है, चित्र में दिए गए कीट की कुछ विशेषताएं लिखी। तो ये देखिए जो चित्र में कीट दिया गया है वह कौन सा कीट है? कोकू मतलब रेशम कीट बोलते हैं इसको, जो कि रेशम बनाता है। तो यह क्या करता है? तो देखिए यह रेशम कीट है जिससे हमें रेशम प्राप्त होता है तथा यह शहतूत की पत्तियों को खाता है, ठीक है ना। किस पत्तियों को खाता है? शहतूत की पत्तियों को।
थोड़ा साफ दिख रहा है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, धान और आलू की फसल में अंतर बताएं। देखिए धान की खेती जून माह में होती है, की जाती है और लगभग 90 से 100 दिन में तैयार होती है। अगला है, आलू की खेती शरद ऋतु में की जाती है, वह 80 से 90 दिन का समय लगता है। तो ये अपना हो गया। अगला है, जब हम कपड़े धोकर सूखने डालते हैं तो वे क्या सूख जाते हैं, क्यों सूख जाते हैं, कारण सहित बताइए। देखिए जब हम अपन कपड़े धोकर डालते हैं धूप में तो वह वाष्पीकरण के द्वारा, किसके द्वारा, वाष्पीकरण के द्वारा सूख जाते हैं, ठीक है ना। तो अपन एक को आंसर भी लिख देंगे वाष्पीकरण, ठीक है ना, ये लिखा हुआ है वाष्पीकरण के द्वारा सूख जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, पीने के पानी को कहाँ पर साफ करके हमारे घरों तक पहुँचाया जाता है। तो देखिए थोड़ा साफ नहीं दिख रहा है लेकिन अपन काम चला लेंगे, मैं पढ़ के बता रहा हूँ। पीने के पानी को जल संयंत्र द्वारा साफ किया जाता है तथा पाइपलाइन द्वारा घरों तक पहुँचाया जाता है और यह हमारे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, ठीक है ना। पेन नहीं है, नहीं तो मैं यहाँ पर आपको लिख दूंगा। अगला है, हमारे अपने सपने के घर के बारे में सोचकर बताएं कैसा होता है। आपके घर साथ कौन रहेगा। देखिए मेरा घर बड़ा होना चाहिए व घर में पूरा परिवार एक साथ रहे। क्या, घर में पूरा परिवार एक साथ रहे, ठीक है ना। अगला है, पुराना नोट और नया नोट में आपको अंतर बताना है। जैसे अभी आपको भी मालूम होगा, सभी को मालूम है कि आकार में पुराना नोट बड़ा होता था। पुराने नोट का रंग लाल नारंगी है, जो कि बीस का नोट बना हुआ है यहाँ पर। आकार में छोटा होता है और नए नोट का रंग पीला है, हल्का सा पीला दिखाई देगा आपको अगर आपने देख लिया होगा बीस का तो। ऐसे अपन अंतर लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है, वत्सल की स्कूल में एक मज़ेदार घटना घटी, उसे पिताजी को सुना रहा है। सोचिए और लिखिए वह मज़ेदार बात क्या हो सकती है। तो देखिए अपन को एक चुटकुला लिखना है यहाँ पर। वत्सल ने पिताजी से कहा, सोनू स्कूल में गधा लेकर आया। टीचर, यह क्यों लेकर आए हो? तो सोनू बोला, मैम आपने ही तो कहा था कि मैंने बड़े से बड़े गधों को इंसान बनाया है, तो मैंने सोचा इसका भी भला हो जाए, ठीक है ना, इसका भी भला हो जाए। तो इस तरह ये कहानी सुना दी। तो आगे चलेंगे अपन।
अगला देखिए, आपने हमेशा देखा होगा कि खाने की मीठी चीज़ जब ज़मीन पर गिर जाती है तो चींटियाँ कहाँ वहाँ आ जाती हैं। अपने अवलोकन के आधार पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखें। तो इस तरह अपन प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। देखिए कितना है, चींटी कितने देर में आ जाती हैं? सुगंध की थोड़ी देर बाद चींटियाँ आ जाती हैं। क्या चींटी सबसे पहले आई या सारा झुंड? नहीं, ऐसा नहीं होता है, एक के बाद एक चींटी आती जाती है, ठीक है ना, अपन लिख देंगे। अगला क्वेश्चन है, चींटियाँ खाने खाने की चीज़ का क्या करती हैं? वे देखिए जमा करके रखती हैं ताकि बाद में भी खा सकें। क्या करें? बाद में भी खा सकें, बाद में भी खा सकें। पूरा पूरा थोड़ा कम दिखाई दे रहा है लेकिन मैंने पढ़ के आपको बता दिया है। वे उस जगह से कहाँ जाती हैं? देखिए वे उस जगह से अपने घर में जाएंगे, वे उस जगह से अपने घर में चली जाती हैं, सभी अपने घर में जाएंगे। अगला है, क्या चींटियां कतार में चलती हैं? तो आंसर अपना हाँ, चींटियां कतार में चलती हैं। तो इस तरह अपन ने देख लिया। इसके बाद क्या होता है, अपना प्रोजेक्ट का स्टार्ट होता है यहाँ से, जो कि खंड है कक्षा पाँच। वही सेम टू सेम आपको यहाँ पर भी फिल कर लेना है, आपका नाम, पिताजी का नाम, साला का नाम, कक्षा पाँच। चलिए अपन चलते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ से वर्कशीट प्रारंभ करना है। कोई देश की कोई दो ऐतिहासिक इमारतों के चित्र चिपकाएं एवं उनके बारे में दी गई तालिका में लिखें। तो देखिए यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप पेंसिल से चित्र बनाएं, यहाँ पर कहीं से कट करके भी आप चित्र चिपका सकते हैं। उनके बारे में कुछ जानकारी लिख देंगे, जैसे मैंने लाल किला बनाया हुआ है। लाल किला पुरानी दिल्ली में स्थित है, वह लाल बलुआ पत्थर से बना है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, ये ताजमहल दिया गया है। ताजमहल आगरा में स्थित है, वह इसे शाहजहां ने बनवाया है। अगला है, अतीत से लेकर वर्तमान तक भवन निर्माण में क्या अंतर आया? उत्तर देखेंगे, अतीत में भवन निर्माण में पत्थरों का प्रयोग किया जाता था, जबकि वर्तमान में ईंटों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इन इमारतों के चित्र को देखकर इनके अंदर क्या नक्शा, अपनी कल्पना बताएं। देखिए इन इमारतों में अंदर संग्रहालय, रंग महल, दीवान आम, दीवान खास जैसी सुंदर रचनाएं हैं। तो इस तरह अपन बना लेंगे। अगला है, अपने आसपास के जल स्रोतों से पानी इकट्ठा करने करके दी नीचे दी गई टेबल में उस स्रोत के पानी के बारे में लिखें। जैसे पानी का स्रोत लिखना है और पानी का रंग लिखना है, क्या पानी पीने योग्य है, वो पीने वाले पानी का स्वाद लिखना है, स्रोत पानी कहाँ से आया, ये सभी अपन को यहाँ पर लिखना है। तो ऐसे अपन भर देंगे इसको।
आगे देखिए, ऐसी सारी जानकारी अपन आगे भर देंगे तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिन स्रोतों का पानी पीने लायक नहीं था उनका क्या हो सकता है? तो उत्तर लिखेंगे, जल के स्रोतों में घुलित लवण, निलंबित कण, सूक्ष्म जीवाणु तथा अन्य गंदगी के कारण कई जल स्रोतों का पानी पीने लायक नहीं होता है। तो इस तरह अपना ये आंसर पूरा हो जाएगा। आगे देखिए, पीने लायक पानी कैसा होता है? तो पीने योग्य पानी में कोई भी लवण घुला नहीं होना चाहिए। अगला है, अगर आप गलती से गंदा पानी पी ले जाए तो क्या होगा? अगर गलती से गंदा पानी पी लिया जाए तो हम बीमार पड़ जाएंगे। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, जिन स्रोतों का पानी गंदा था उनके पानी को गंदा होने के क्या कारण हो सकते हैं? जिन स्रोतों का पानी गंदा था उनके गंदा होने का कारण उसमें उपस्थित जीवाणु, निलंबित कण तथा लवण था। ऐसे ही आगे चलेंगे, गंदे पानी को पीने लायक कैसे बनाया जा सकता है? पहली बात तो क्या, उबाल कर। कैसे? उबाल कर, ठीक है ना। और दूसरी बात क्या, वाटर फिल्टर लगाकर। इस तरह अपन पानी को पीने योग्य बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अपनी वर्कशीट समाप्त हो चुकी है। अब इस वीडियो को क्या करना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि आपके सभी दोस्तों की मदद हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।